नमस्कार दोस्तों, आप सबका एक बार फिर से स्वागत है हमारी चैनल ShibaniDebnathKiVideos में। दोस्तों, जैसा कि आप जानते होंगे कि हमारी इस चैनल के माध्यम से रोजगार और सरकारी योजना से संबंधित नई नई जानकारी हम देने की कोशिश करते हैं ताकि आप में से जो बेरोजगार भाई बहन हैं वे रोजगार पा सके। आज भी मैं ठीक वैसा ही एक सरकारी योजना को लेकर आपके सामने आई हूँ ताकि हमारे जो बेरोजगार मजदूर भाई और बहन हैं उनको फ़ायदा मिल सके। दोस्त दोस्तों, आज हम बताएंगे कि e shram card के लिए ऑनलाइन आवेदन कौन कर सकता है, इस कार्ड से आपको क्या-क्या लाभ मिलेगा, इसके लिए पात्रता कौन है और e shram card के लिए आवश्यक दस्तावेज क्या-क्या चाहिए। दोस्तों, e shram card के बारे में विस्तार से जानने के लिए इस वीडियो को अंत तक देखिए और हमारे इस चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें रोजगार और सरकारी योजना से संबंधित और जानकारी पाने के लिए। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा ताकि वे भी इस योजना का लाभ उठा सके। दोस्तों, जैसा कि हमने बताया कि भारत सरकार द्वारा असंगठित क्षेत्र के असंगठित कामगारों की जानकारी एकत्र करना और सभी मजदूरों के डाटाबेस को एक स्थान पर एकत्रित कर ई श्रम पोर्टल के अंतर्गत आने वाले श्रमिकों जैसे निर्माण श्रमिक, प्रवासी श्रमिक, घरेलू कामगार, प्लेटफॉर्म कलाकार, कृषि कामगार और अन्य असंगठित श्रमिक, ऐसे लोग जिन्हें किसी योजना का लाभ नहीं मिल पा रहा है क्योंकि उन्हें किसी सरकारी योजना के बारे में जानकारी नहीं हो पाती। सरकार द्वारा e shram card पंजीकरण के बाद e shram card जारी किया जाएगा। कोई भी मजदूर सीधे योजना का लाभ प्राप्त कर सकेगा और सरकार भी अलग-अलग कदम उठाएगी। मजदूरों की भलाई के लिए जो भी उनके पास श्रमिकों का डाटाबेस होगा। यह राष्ट्रीय स्तर का पोर्टल देश की अर्थव्यवस्था में बड़ी भूमिका निभाने वाले अड़तीस करोड़ असंगठित श्रमिकों के कल्याण और उनके सुरक्षित भविष्य की कल्पना करने के लिए बनाया गया है। इस कार्ड के माध्यम से श्रमिकों को कोई योजना का लाभ भी प्रदान किया जाएगा। सभी पंजीकृत श्रमिकों को बारह अंकों का ई कार्ड प्रदान किया जाएगा जो पूरे देश में मान्य होगा। दोस्तों, जिस तरह भारत में हर व्यक्ति के पास पहचान पत्र के रूप में एक अलग आधार कार्ड नंबर होता है, इसी तरह e shram card भी बना देगा व्यक्ति को भारत के मजदूर की पहचान। इस कार्ड के माध्यम से श्रमिकों को उनके काम के आधार पर बांटा जाएगा, जिससे उन्हें रोजगार उपलब्ध कराने में मदद मिलेगी। दोस्तों, आपको बता दें कि e shram card के लिए आवेदन करने के लिए कोई शुल्क यानी फीस नहीं लिया जाएगा। लेकिन अगर आप यूएन कार्ड में किसी तरह का डेटा अपडेट करते हैं तो आपको बीस रुपये देने होंगे। यदि कोई कर्मचारी ई श्रम पोर्टल पर पंजीकृत है और वो किसी दुर्घटना का शिकार होता है तो वह मृत्यु या स्थायी विकलांगता पर दो लाख रुपए के लिए पात्र होंगे।
अब बात करते हैं e shram card के लिए पंजीकरण कौन कर सकते हैं, यानी इसके लिए पात्रता मानदंड क्या है। आवेदक की आयु 16 से उनसठ वर्ष के बीच होनी चाहिए। ईपीएफओ या ईएसआईसी का सदस्य नहीं होना चाहिए। आवेदक आयकर दाता नहीं होना चाहिए और आवेदक को असंगठित क्षेत्र में कार्यरत होना चाहिए। दोस्तों, e shram card के लिए जिन आवश्यक दस्तावेजों की ज़रूरत होती है वो है Aadhaar card, bank passbook, ration card, बिजली का बिल, सक्रिय मोबाइल नंबर। दोस्तों, कामगारों को ई श्रम पोर्टल पर खुद को पंजीकृत करने के लिए अपने निकटतम कॉमन सर्विस सेंटर में संपर्क कर सकते हैं। दोस्तों, e shram card online apply करने के लिए सबसे पहले आवेदक को ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना होगा, जिसका लिंक है register dot e shram dot G O V dot I N. वहाँ आपको रजिस्टर इन ई श्रम लिंक पर क्लिक करना है। उसके बाद सेल्फ रजिस्ट्रेशन पेज ओपन हो जाएगा। सिलेक्ट करने के बाद अगला पेज खुलेगा। उसमें आवेदक को अपना मोबाइल नंबर डालना है जो आधार कार्ड से जुड़ा हुआ है। उसके बाद कैप्चा कोड भरना होगा। फाइल करने के बाद आपको ईपीएफओ और ईएसआईसी के लिए हाँ या नहीं के ऑप्शन का चयन करना है। इसके बाद सेंड ओटीपी पर क्लिक करना होगा। अब आवेदक को एक ओटीपी प्राप्त होगा। पूछे गए अनुभाग में ओटीपी दर्ज करना है। अब आवेदक को अपना आधार कार्ड नंबर दर्ज करने और नियम और शर्तें स्वीकार करने के लिए कहा जाएगा और सबमिट बटन पर क्लिक करना होगा। इसके बाद आपके सामने आवेदन फॉर्म खुल जाएगा जिसे आवेदक को भरना है। फिर सभी दस्तावेज भरने के बाद अपलोड करने होंगे। इसे बनाने के बाद सबमिट पर क्लिक करें और भविष्य के संदर्भ के लिए आवेदन पत्र की हार्ड कॉपी लें। इसके बाद आपका पंजीकरण ई श्रमिक पोर्टल पर पूरा हो जाएगा। दोस्तों, इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों, नए नए बिजनेस आइडिया, सरकारी योजना और रोजगार से संबंधित और जानकारियाँ पाने के लिए अवश्य इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। धन्यवाद। जय हिंद, भारत माता की जय।